Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, अगर आपको सूखी खांसी बहुत होती है और ख़ासकर ठंडियों में जब ठंडी हवा लगती है तो एकदम से आपको खांसी आती है, या जब आप किसी से बात करते हैं तो एकदम से आपको खांसी आती है और ये समस्या बहुत दिनों से है, आपको एलर्जिक कफ की समस्या बहुत दिनों से है, या आपको स्किन में एलर्जी है और जैसे ही आप कपड़े उतारते हैं तो बहुत तेज़ आपके शरीर में खुजली होती है, तो एक दवा है होम्योपैथी की, Rumex Crispus. दोस्तों, Rumex बहुत ही effective medicine है सूखी खांसी के लिए और आज हम इसी दवा के इम्पॉर्टेंट सिम्टम्स आपको बताएंगे और अगर आपको सूखी खांसी की समस्या है तो कैसे आप इस दवा का उपयोग कर सकते हैं, खासकर ठंडियों में विंटर सीज़न के लिए ये मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव है। तो ये वीडियो आप आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और हाँ, अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। मेरा email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com है, वहाँ पर जाके आप मेल कर सकते हैं। कोई भी समस्या हो तो आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा मैं किसी को भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट नहीं देता हूँ, कोई भी ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन सिस्टम नहीं है, तो कोई भी फेक अकाउंट से अगर आपको मैसेज आए कि इस नंबर पे आपको डॉक्टर विक्रम मिल जाएंगे या संपर्क कर लीजिए, तो मैं किसी को मेडिसिन नहीं भेजता हूँ, ना ही कोई ऑनलाइन अपॉइंटमेंट सिस्टम है। और ये वीडियो पूरी तरीके से एजुकेशन पर्पज़ से है, तो कोई भी मेडिसिन लेने से पहले आप लोकल डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो आज की जो मेडिसिन है बहुत इंपॉर्टेंट है, Rumex Crispus. दोस्तों, ये दवा Rumex नाम से ये दवा आपको होम्योपैथी में मिलेगी और ये दवा प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और बहुत ही खूबसूरत प्लांट है इसका। और अगर आप प्लांट की बात करें तो प्लांट जो है उसमें काफ़ी मात्रा में विटामिन ए, विटामिन सी और कैल्शियम पाया जाता है। तो बहुत सालों से इसका उपयोग होता आ रहा है। ये अमेरिका में पाया जाता है, यूरोप में पाया जाता है और वेस्टर्न पार्ट ऑफ एशिया में ये प्लांट पाया जाता है। तो Rumex जो है वो बहुत ही बढ़िया और इफ़ेक्टिव दवा है खांसी के लिए। तो Rumex हमारे शरीर में तीन जगह असर करता है। पहला लंग्स में, और जो सूखी खांसी है, खासकर आपको अगर ठंडी हवा लगती है, जैसे ही नाक से ठंडी हवा जाती है या मुंह से ठंडी हवा जाती है, एकदम से यहाँ पर एकदम से टिगलिंग होती है, सेंसेशन होता है, आपको सूखी खांसी आने लगती है, बहुत ज़्यादा सूखी खांसी आने लगती है। और अगर आप किसी से बात करते हैं और बात करते करते ही आपको सूखी खांसी आने लगती है या थोड़ा सा बात करते हैं तो आपको बार बार सूखी खांसी आने लगती है और ये पैरोक्सिमस में होता है, मतलब कभी-कभी होता है। ऐसा नहीं कि आपको दिन भर सूखी खांसी आ रही है, लेकिन जब भी आ रही है तो इतना ज़्यादा आ रही है कि उसको आप रोक नहीं पाते। चेस्ट में पेन करने लगता है, रिब्स में पेन करने लगता है, इतनी सूखी खांसी आती है। तो Rumex बहुत ही ज़्यादा effective medicine है। ये एलर्जी को ठीक करती है दोस्तों, और ख़ासकर अगर आपको कोल्ड वेदर या कोल्ड एयर से एलर्जी है तो ये दवा बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और जैसे ही आप बात करते हैं तो करते क्या है कि ठंडी हवा अंदर जाती है, बाहर आती है, तो आपको खांसी आने लगती है। एक चीज़ और कि जैसे ही आप घर से बाहर निकलते हैं ठंडी में या ठंडी से घर में आते हैं, वैसे ही आपको सूखी खांसी हो, वैसे ही आपको खांसी आए, तो आपको खांसी में और ख़ासकर Dry Cough में इसका उपयोग ज़रूर करना चाहिए। और Rumex आप थर्टी सी एच पोटेंसी में दो बूंद दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम इसका उपयोग ज़रूर करें। बहुत बढ़िया effective medicine है। अब चलते हैं दूसरे सिस्टम की तरफ, और कहाँ असर करती है, तो ये हमारे पेट में असर करती है और लूज़ मोशन Diarrhoea के लिए बहुत ही effective medicine है। तो अगर आपको Diarrhoea होता है, लूज़ मोशंस होते हैं और जो मल है वो काफ़ी भूरा सा है, बहुत डार्क है, तो ये दवा बहुत अच्छी है। खासकर ठंडियों में ठंडी लगने के कारण, ठंडियों में ठंडी लगने के कारण अगर किसी को लूज़ मोशंस होने लगते हैं, खासकर हमारे बुज़ुर्गों को ये समस्या होती है, बच्चों को ये समस्या होती है, ठंडी लग जाती है और लूज़ मोशंस होने लगते हैं, तो ये मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। Rumex आप थर्टी सी एच पोटेंसी में दो बूंद दिन में तीन से चार बार आप पिए डायरेक्टली टंग में। मान लीजिए मेरे हाथ में Rumex थर्टी है और दो बूंद डायरेक्टली टंग में मेरे को टपकाना है, डालना है, दिन में तीन चार बार इसको पीना है। बहुत बढ़िया मेडिसिन है ये Diarrhoea के लिए, लूज़ मोशन के लिए। अब तीसरे सिस्टम पे चलते हैं, तो वो है हमारी त्वचा। ये Skin एलर्जी के लिए और ख़ासकर iching के लिए, अगर आपको सूखी खुजली होती है, ड्राई iching की प्रॉब्लम है, और ख़ासकर जब आप घर आते हैं और कपड़े चेंज करते हैं, जैसे ही आप कपड़े चेंज करते हैं तो क्या होता है, ठंडी हवा लगती है शरीर में, और जैसे ही ठंडी हवा हमारी त्वचा में लगती है या पेशेंट की त्वचा में लगती है, वैसे ही उसे खुजली होने लगती है, वैसे ही वो बहुत ज़्यादा खुजलाता है और फिर उसके बाद कपड़ा पहनता है तो ठीक लगने लगता है। लेकिन ऐसा बार-बार होता है। जैसे ही आप कपड़े चेंज करते हैं, जैसे ही आप थोड़ा सा त्वचा जो है वो त्वचा में हवा लगती है, वैसे ही आपको खुजली होती है, ड्राई iching होती है और ज़्यादा रैशेस नहीं होते, सिर्फ iching होती है, खुजली होती है, तो ये मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव है। मैं आपको अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। एक मेरे पास बहुत सालों पहले, लगभग छः सात सालों पहले एक मेरे पास पेशेंट आई थी, उनको सोराइसिस की प्रॉब्लम थी। उनके हाथ में, हथेलियों में और पैरों में फट जाता था, बहुत ज़्यादा फट जाता था। सोराइसिस एक इस तरह का भी होता है कि हथेलियाँ जो हैं वो फटने लगती है और बहुत ज़्यादा खुजलाती है। तो वो इतना खुजलाती थी कि जैसे कोई टेबल रखा हुआ है तो उसमें ऐसे रगड़ती रहती थी, रगड़ती रहती थी। वो मेरी पेशेंट थी और उनके पेशेंट, उनके जो हस्बैंड है वो बहुत परेशान थे। तो एक बार वो मेरे पास आए और उसी समय मैं Rumex भी पढ़ रहा था, तो तुरंत मतलब ऐसा संयोग हुआ कि वो आए और मैं उस समय Rumex पढ़ रहा था, तो आ, मैं पढ़ ही रहा था, आ, तो मैंने उन्हें Rumex दे दी कि इसको आप दो दो बूंद हर एक एक घंटे में दे के देखिए, iching ठीक हो जाएगी। उन्होंने दी, iching तो ठीक हो ही गई, लेकिन जो फटा हुआ Skin था, जो Skin फट रही थी वो भी ठीक हो गई। और ये ठंडी की बात थी, तो ठंडियों में अगर आपकी Skin त्वचा फटती है और काफ़ी उसमें ड्राइनेस रहती है और साथ ही साथ अगर iching की प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा, तो Rumex ज़रूर यूज़ करनी चाहिए। Rumex आप थर्टी सी एच पोटेंसी में दो बूंद दिन में तीन चार बार ज़रूर लें। ये एक तरह की एक्यूट मेडिसिन है, आपको इसे दिन में तीन चार बार लेना पड़ेगा। थर्टी सी एच पोटेंसी में यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। बहुत बढ़िया और इफ़ेक्टिव ये दवा है Rumex। तो ये थी Rumex, और ख़ासकर आपको Dry Cough में इसका उपयोग ज़रूर करना चाहिए और iching के लिए ये मेडिसिन बहुत इफ़ेक्टिव है। मेरा ड्राई iching कॉम्बिनेशन भी है, iching कॉम्बिनेशन, तो वहाँ पर जाएंगे तो आपको वो कॉम्बिनेशन में Rumex भी मिलेगी। तो Rumex जो है वो iching के लिए बहुत अच्छी है और एक Dry Cough कॉम्बिनेशन है, वहाँ पर भी आपको Rumex जो कॉम्बिनेशन में है वो मैंने मिलाया हुआ है। तो Dry Cough और ड्राई iching दोनों के लिए ये मेडिसिन बहुत अच्छी है। होप कि आपको Rumex अच्छे से समझ में आ गई। मैंने बहुत शॉर्ट में और ऐसा समझाया कि शायद आपको याद रहे, तो अगर आपको याद रहे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और हाँ, अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe करें। और अगर आपने कभी Rumex ली है और उसके कैसे रिजल्ट्स मिले हैं तो आप मैसेज सेक्शन में ज़रूर मैसेज करें। ये वीडियो कैसा लगा ये भी मैसेज करें और कोई समस्या हो वो भी मैसेज करें। मेरा email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com है, वहाँ पर जाके आप मेल कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much.